कुछ सोशल मीडिया यूजर्स ये वीडियो श Fleisch करते हुए दावा कर रहे है कि ये शक्स मुस्लिम है कई Twitter यूजर्स ये वीडियो ट्वीट करते हुए यही दावा कर रहे है तो क्या वाकई में कुर्सी पर रखी हिंदू देवी सरस्वती की मूर्ती को लात मारने वाला ये शक्स मुस्लिम है वारल ट्वीट पर रिपलाई करते हुए एक यूजर ने ये अकबार की क्लिप शेर की इसमें बताया गया है कि ये घटना गुजरात के कवांट के छोटा उदेपुर की एक स्कूल की है इस आधार पर हमें न्यूस एटिन गुजराती की ये वीडियो रिपोर्ट मिली ८ाद्यमिक शाळानों शिक्षक चा जैने दारुन आनश्या मां शालामां पहुँची दबान मचावता ग्राम जनो पन बेका थेगा अजिख्षक नुँ नाम योगेश राठवा च två, जी नसवाडी तालुकानी कुकर्दा सरकारी माद्यमिक शाड़ा मा प्रवासीच्छרט च सो गुजराती अकवार संदेश ने भी इस आदमी की पहचान योगेश राठ्वा के रूप में की है आगे इस पूरी गटना के बारे में ज्यादा जानकारी जुटाने के लिए आल्ट नियूस ने छोटा उदेपुर के पी आई सीम गमिट से बात की उन्होंने सोशल मीडिया के दावों का खंडन करते हुए बताया कि वीडियो में दिख रहा ये शक्स हिंदू है और इसका नाम योगेश राठ्वा है शादे समारों में शामिल होने के लिए ये वहां आया था और नशे की हालत में उसने स्कूल में हंगामा किया था इस मामले में पुलीस ने शिकायत दर्च कर इस आदमी को हिरासत में ले लिया था तो जैसा कि आपने देखा ये शक्स मुसलिम नहीं बलकी हिंदू है और नशे की हालत में इसने स्कूल में तोड़ फोर की थी लेकिन सिर्फ वीडियो देख कर व्यक्ति का धर्म तक बता देने की कला तो सोशल मीडिया यूजर्स के पांस में ही है कर दो कर दो